हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. तो बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम क्या आप पर्सनल सेशन लेते हैं? यस ऑफ कोर्स, मैं पर्सनल सेशन लेती हूँ और पर्सनल सेशन में टैरो, एस्ट्रोलॉजी, काउंसलिंग, रेमेडीज़ सभी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं। और one on one session book करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के एंड में मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी। आपने उस नंबर पे सिर्फ व्हाट्सएप करना है और आपको डिटेल्स मिल जाएंगी और डिटेल्स को फॉलो करके आप one on one session book कर सकते हैं। तो ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. और इस रीडिंग में आप जानेंगे कि खासकर नवंबर मंथ में आपकी लव लाइफ से रिलेटेड चीज़ें कैसी रहेंगी, आपके Partner की क्या एनर्जीज़ होंगी, आपकी क्या एनर्जीज़ होंगी, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप नवंबर मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए जी नवंबर मंथ की रीडिंग शुरू करते हैं। तो चलिए Aquarius आप लोगों के लिए देखें कि November 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है सेवन ऑफ वॉन्ड्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या नवंबर स्टार्टिंग में थोड़ा सा एक एग्रेशन आपकी तरफ से रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए, कुछ के लिए एग्रेशन पॉजिटिव हो सकता है, कुछ के लिए नेगेटिव हो सकता है, लेकिन ये एग्रेशन के साथ साथ विल पावर डिटर्मिनेशन भी रहती हुई दिख रही है। होता है ना कभी-कभी कोई चीज़ हमें चाहिए होती है और हमें लगता है कि बस अब जो भी हो जाए हम तो इस चीज़ को, इस you know जो भी हमारी विश है उसको हासिल करके रहेंगे। अब यहाँ पर जनरल रीडिंग है तो ये विश, ये डिज़ायर सब Aquarius की डिफरेंट हो सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कि वही Partner के साथ Relationship को आगे बढ़ाना है, और अगर कुछ के लिए कुछ इश्यूज प्रॉब्लम्स चल रहे हैं तो हो सकता है कि भाई ये प्रॉब्लम्स इश्यूज ख़त्म करने हैं। तो देखिए, जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, यहाँ पर फिर से कहूँगी सब Aquarius की डिफरेंट विश डिज़ायर हो सकती है और उसके, उसको लेकर बहुत एग्रेस-, एग्रेसिवली आप लोग एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। किसी भी चीज़ से डर नहीं रहे हैं, घबरा नहीं रहे हैं। डीपर लेवल के लिए टॉवर का कार्ड कहता है कि रॉक सॉलिड आप खड़े हुए हैं, चाहे कुछ भी हो, you know, बहुत करेजियसली जो भी चाह रहे हैं उसके लिए फिर से कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। लेकिन कहीं मिड नवंबर के लिए snake and seven of swords reverse के कार्ड्स कहते हैं आपको ऐसे लग सकता है कि भाई चीज़ें आपके साथ फेयर नहीं हो रही। अब देखिए, ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा इनफैक्ट सबके लिए डिफर करेगा। ये कार्ड्स जेलेसी की बात करते हैं, ये कार्ड बिट्रेयल यानी कि चीटिंग की बात करते हैं, ये कार्ड एस्केपिज्म की भी बात करते हैं। तो या तो ये आपकी एनर्जीज है या आप ऐसा कुछ Partner की तरफ से महसूस कर रहे हैं। अब देखिए, कुछ के लिए हो सकता है कि आप थोड़ा सा मैनिपुलेट कर रहे हैं। आपको जैसे हमने देखा अभी कि स्टार्टिंग में बड़ा आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे थे, बड़े अपनी तरफ से आप आगे से आगे जाके चीज़ों को कर रहे थे, उससे वो आउटकम, वो रिजल्ट नहीं मिला, तो आपको लग रहा है कि भाई घी सीधी उंगली से नहीं निकल रहा ना, तो उंगली टेढ़ी करनी चाहिए, करनी पड़ेगी। तो इसी वजह से थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, थोड़ा सा झूठ का आप साथ ले रहे हैं। अब देखिए, इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है। झूठ हमेशा ही गलत नहीं होता है। कभी-कभी जब हमारे इंटेंशंस, हमारे मोटिव्स ठीक होते हैं तो झूठ भी ज़रूरी होता है। और प्रॉब्लम तब होती है जब हमारे इंटेंशंस, हमारे मोटिव्स ठीक नहीं होते हैं। तो आई होप कि आपके इंटेंशंस और मोटिव्स ठीक रहेंगे। और अगर आप झूठ नहीं बोल रहे हैं, आप you know मैनिपुलेट नहीं कर रहे हैं, तो हो सकता है कि ऐसी ही एनर्जीज आप अपने Partner की तरफ से महसूस कर रहे हैं। अब देखिए, जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ये आपके कार्ड्स हैं तो आपकी तरफ से एक झूठ, एक जैसे बोलते हैं ना कि सच को सच की तरह नहीं कहना, थोड़ा सा मैनिपुलेट करना, वैसी एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। और जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, आपकी बहुत ही प्योर इंटेंशन हो सकती है, सिंपल आपका रीज़न हो सकता है कि भाई घी सीधी उंगली से नहीं निकल रहा है तो टेढ़ी उंगली से तो निकालना पड़ेगा। और जो भी हो, कहीं एंड नवंबर के लिए जस्टिस का कार्ड कहता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई ये टेढ़ा मेढ़ा चल के काम नहीं बनेंगे, बहुत ही सच्चाई के साथ, ट्रुथफुलनेस के साथ चीज़ों को डील करना पड़ेगा। तो देखिए, जहां seven of wands, sorry seven of swords reverse का कार्ड चीटिंग की बात करता है, वहीं जस्टिस का कार्ड फेयर एनर्जीज की बात करता है। तो ओवरऑल के लिए अगर मैं आपकी एनर्जीज देखूं, स्टार्टिंग नवंबर में बहुत एक जोश रह सकता है कि बस कुछ भी हो जाए करना ही करना है, ये होगा ही होगा। और मिड नवंबर में थोड़ा सा डीमोटिवेटेड हो सकते हैं और उल्टे सीधे तरीके अपना सकते हैं अपना जो भी आपकी विश है, डिज़ायर, उसको पूरा करने के लिए। लेकिन एंड नवंबर में फिर आपको रियलाइजेशन हो सकती है कि नहीं भाई, सच तो सच है। व्हेन आई से सच तो सच, मतलब लिटरली सच नहीं, हाँ भाई सीधी तरीके से ही चलना चाहिए। बोलते हैं ना कि शॉर्टकट्स लॉन्ग रन में हमें बेनिफिशियल नहीं होते हैं, शॉर्टकट से लॉन्ग रन में हमें परेशानी होती है। तो इस चीज़ का भी एक एहसास हो सकता है और बहुत ज़्यादा माइंड से आप एंड नवंबर में चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, काफ़ी लॉजिकल हो रहे हैं। हो सकता है कोई डिसीजन है, कोई चॉइस है, उसको आप ले, आप लेना चाह रहे हैं और उसी से रिलेटेड प्रोज एंड कॉन्स को आप वे कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए सेज का कार्ड कहता है कि जो भी बीच में नेगेटिविटी थी, जिसमें मैंने आपको बताया चीटिंग भी हो सकती है, बिट्रेयल भी हो सकता है, झूठ भी हो सकता है, आपको ऐसे लग सकता है कि एंड नवंबर में बहुत एक नेगेटिव एनर्जी एक्युमुलेट हो गई है और उस नेगेटिव एनर्जी को आप क्लींस करना चाह रहे हैं। अब देखिए सबका डिफरेंट मेथड हो सकता है, कुछ के लिए हो सकता है आप कोई स्पेल कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आप कोई रिचुअल कर रहे हैं, कुछ के लिए सिंपली आप प्रेयर कर रहे हैं। तो कोई चीज़ आप एंड नवंबर में कर सकते हैं जो भी नेगेटिव एनर्जी है उसको क्लीन करने के लिए। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहले कार्ड्स हैं जजमेंट एंड कॉफिन, और ये दोनों ही कार्ड्स एंडिंग बिगनिंग की बात करते हैं। तो कहीं कुछ टाइम से या फिर नवंबर स्टार्टिंग में आपके Partner किसी चीज़ को एंड करके नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। अब देखिए फिर से कहूँगी जनरल रीडिंग है तो ये एंडिंग बिगनिंग सब Aquarius के Partner के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी मसले चल रहे हैं, जो भी इश्यूज चल रहे हैं, उनको एंड करके चीज़ों को रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, चीज़ों को सॉल्व करना चाह रहे हैं। इक्का दुक्का के लिए ये भी हो सकता है कि उनको ऐसे लग रहा है कि भाई ये Relationship लॉन्ग रन तक चलेगा नहीं और खाम खा परेशान होंगे, तो इसको एंड कर देना चाहिए। बहुत ज़्यादा होप्स, बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी चाहिए इस Relationship से आपसे। और फिर से मैं कहूँगी कि एंडिंग किसी चीज़ की और बिगनिंग करना चाह रहे हैं, थोड़े से क्रिटिकल हो रहे हैं, थोड़े से जजमेंटल हो रहे हैं। एंड कहीं मिड नवंबर के लिए नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि भाई हो सकता है उनके एक्शन इनिशिएटिव्स नवंबर स्टार्टिंग में इस तरीके से हों, लेकिन मन ही मन डर भी रहे हैं, मन ही मन एक जैसे बोलते हैं ना कि घबराहट भी हो रही है, लेकिन कहीं उनको ऐसा लग रहा है कि बस वो अब थक गए हैं, उनके अंदर और हिम्मत नहीं है चीज़ों को ठीक करने की, चीज़ों को you know आगे लेकर जाने की। और फिर से मैं कहूँगी डीमोटिवेटेड महसूस कर रहे हैं, कहीं उम्मीद खोते हुए दिख रहे हैं और उनको ऐसे लग रहा है कि कोई फ़ायदा नहीं है, एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं, कुछ खास पॉजिटिव इस Relationship में होगा नहीं, या फिर जो वो चाहते हैं वो इनको उनको इस Relationship से नहीं मिलेगा। और यहाँ पे गार्डन का कार्ड कहता है कि इसीलिए वो अपने और ऑप्शंस एक्सप्लोर कर रहे हैं, यानी कि देखिए सटल लेवल पे या फिर खुल्लम खुल्ला वो आपके अलावा और लोगों से मिल रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं भी है तो कहीं वो you know ज़्यादा सोशलाइज करना चाह रहे हैं, पार्टी करना चाह रहे हैं, अपने फ्रेंड से कनेक्ट करना चाह रहे हैं। नटशेल में देखिए फिर से कहूँगी सोशलाइज करना मतलब ज़्यादा लोगों से मिलना चाह रहे हैं। कहीं you know जैसे अगर वो इतना ज़्यादा लोगों से बात नहीं करते थे या फिर थोड़ा-सा अंदर ही अंदर रहते थे, तो कहीं बाहर वो निकलते हुए दिख रहे हैं। एंड एंड नवंबर के लिए dice and two of wands के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन उनको लग रहा है कि भाई रिस्क है, वो चांस ले रहे हैं, कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए, कहीं कुछ गलत ना हो जाए। बट सरफेस लेवल के लिए बहुत ही कॉन्फिडेंटली जो भी वो चाह रहे हैं, जो भी you know उनके मन में है, उसकी तरफ एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। तो सरफेस लेवल के लिए Aquarius आपको ऐसे लग सकता है कि इनके मन में बिल्कुल भी डर नहीं है, ये तो घबरा ही नहीं रहे हैं, बड़े boldly you know action initiatives ले रहे हैं। अब देखिए ये एक्शन इनिशिएटिव्स उनके किसी भी डायरेक्शन में हो सकते हैं। अब कुछ के लिए हो सकता है Aquarius कि आपके लिए इस Relationship के लिए एक रिस्क ले रहे हैं, एंड बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत बोल्डली आगे बढ़ रहे हैं, Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है जैसे कि अभी हमने देखा कि वो एंड करना चाह रहे हैं और ज़्यादा सेकंड सिनेरियो मुझे रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि बहुत क्लियरली एंडिंग बिगनिंग के दो कार्ड्स हैं और कुछ चीज़ों को एंड करना चाह रहे हैं और अपने लिए और ऑप्शंस एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं और अगर नहीं भी कर रहे हैं तो कहीं सोशलाइज बहुत ज़्यादा करते हुए दिख रहे हैं, बहुत थके हुए, एग्जॉस्टेड चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं और डर लग रहा है, लग रहा है बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हैं, लेकिन फिर भी कहीं आगे बढ़ना चाह रहे हैं। इस रिस्क को, इस चांस को, इस गैम्बल को, इस जुए को वो खेलना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं Aquarius की November मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए सबसे पहला कार्ड है रोप, और रोप का कार्ड कहता है कि बहुत एक रिस्ट्रिक्शंस, लिमिटेशंस आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं। अब देखिए ये लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस सब Aquarius के लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए सोसाइटी, रिलीजन की तरफ से हो सकती हैं, कुछ के लिए आपके अपने बिलीफ सिस्टम की वजह से हो सकती हैं, थॉट प्रोसेस की वजह से हो सकती हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी आपके या आपके Partner के बिलीफ सिस्टम या थॉट प्रोसेस की वजह से हो सकती हैं। तो जो भी रीज़न रहे, कहीं एक बंधा हुआ महसूस करें। देखिए रस्सी बांधने के काम आती है ना, तो बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं और एक लव, प्यार, मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, फिर से मैं कहूँगी, लेकिन खुद को होल्ड बैक कर रहे हैं। शायद आप दोनों एक दूसरे से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, बात करना चाह रहे हैं। इनफैक्ट हो सकता है कुछ की बात हो भी रही है, कुछ की नहीं हो रही है। जिनकी नहीं हो रही है तो हो सकता है आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक मैसेज करना चाह रहे हैं। और देखिए आपके लिए तो हमने देखा कि आप तो बिंदास Aquarius एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, तो ये आपके Partner की एनर्जी ज़्यादा रहेंगी। और जो भी हो, कहीं देखिए प्यार है लेकिन कहीं उस तरीके से चीज़ें एक्सप्रेस नहीं आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कर रहे हैं, एक्सप्रेशन का तरीका गलत रह सकता है। और कहीं मिड November में बहुत ज़्यादा आप लोगों के बीच में इंटरैक्शन, बातचीत नहीं होती हुई दिख रही है। अब देखिए सबका Relationship डिफरेंट लेवल्स पे होगा। कुछ के लिए शादी की बात हो सकता है आप दोनों के बीच में चल रही है, कुछ के लिए हो सकता है अभी नई नई आप दोनों के बीच में बातचीत शुरू हुई है। तो किसी भी लेवल पे आपका Relationship है, या मैं कहूँगी जिस लेवल पे आपका Relationship है उससे काफ़ी कम बातचीत होती हुई दिख रही है। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं। और देखिए इस टाइम पे आप दोनों के ही कार्ड्स ऐसे हैं जहाँ पे खुल के Relationship में आप लोग नहीं एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं और कोई चीज़ दूसरे जन से छुपा भी रहे हैं। अब ये Aquarius आपकी भी एनर्जीज हो सकती हैं क्योंकि आपके लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। तो थोड़ा सा जैसे मैंने आपको बताया ना कि बिट्रेयल, बिट्रेयल थोड़ा ना बड़ा स्ट्रॉन्ग वर्ड लगता है, मतलब जैसे ट्रांसपेरेंसी नहीं मेंटेन करना, मन में कुछ और है कहना कुछ और। और जैसे मैंने दो बारी पीछे अभी आपको रिपीट भी किया कि घी सीधी उंगली से नहीं निकल रहा है तो टेढ़ी उंगली से निकालें, तो किसी तरीके की एक सीक्रेसी, किसी तरीके की एक you know hiding वाली एनर्जीज भी आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की रह रही हैं, जहाँ पे खुल के अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस नहीं शेयर कर रहे हैं, मन ही मन एडमायर कर रहे हैं या मन ही मन सोच रहे हैं, मन ही मन प्लान कर रहे हैं। जो भी हो एंड नवंबर में ये जो एनर्जीज हैं इसमें से आप दोनों ही निकलते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे एम्परर एंड राइडर के कार्ड्स कहते हैं कि इश्यूज, मसले हैं तो रिजॉल्व हो सकते हैं और आप दोनों में से कोई एक बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आप दोनों के कोई कॉमन फ्रेंड हैं, कोई कॉमन इंसान है जिसको आप दोनों जानते हैं, वो इंटरव्यू कर रहे हैं और आप दोनों के मसलों को सॉर्ट आउट कर रहे हैं। और यहाँ पर देखिए राइडर का कार्ड भी कहीं नई न्यू सिचुएशन की बात करता है, कहीं अराइवल की बात करता है। तो अगर आप लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस Relationship था या जैसे कि मैंने अभी बताया कि गैप था, बातचीत नहीं हो रही थी, तो कहीं एंड नवंबर में चीज़ों के ठीक होने की, रिजॉल्व होने की काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हुए दिख रहे हैं। और इस हिसाब से देखें तो हो सकता है आपके Partner भी कहीं वो एक चांस इस Relationship के लिए लेना चाह रहे हैं। मिड नवंबर में हो सकता है कि उन्होंने सोचा हो कि भाई और ऑप्शंस एक्सप्लोर कर लें, लेकिन एंड नवंबर में कहीं जो भी इश्यूज़ हैं, मसले हैं, वो भी उनको रिजॉल्व करना, उनको सॉल्व करना चाह रहे हैं। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो ज़रूर इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।